साथियों, आप काफ़ी समय से पूरे भारत में लव जिहाद का मसला सुनते रहे हैं। आज हम आपको लव जिहाद का जो काला सच है उसे बतलाने का प्रयास करेंगे। बस आपसे मेरी गुजारिश है कि आप इसे पूरा सुनें। साथियों, हम आपको एक वाकया बताएंगे। ये वाकया एक 35 साल के मुस्लिम लड़के ने एक 26 साल की हिंदू लड़की को अपने प्रेम जाल में फंसा लिया। दोनों घर से भाग गए। लड़की के घर वालों ने पुलिस को सूचना दी। साथियों, इसी बीच दोनों घर से भागकर रेलवे स्टेशन जा रहे थे कि पुलिस ने दोनों को पकड़ लिया और दोनों के परिवार वालों को थाने बुला लिया। थाने में लड़के के परिवार वाले और उनके करीबियों ने बहुत हंगामा किया। थानेदार बहुत ही समझदार था, उसने दोनों परिवारों को समझा-बुझाकर सुबह थाना आने को कहा। साथियों, शाम को थानेदार ने लड़की को अपने कमरे में बुलाया और समझाया। थानेदार ने कहा, ठीक है, अगर तुम्हारी यही इच्छा है तो सुबह हम तुम्हें उस लड़के के साथ भेज देंगे, लेकिन आज तुम हमारे और अपने होने वाले पति के लिए अपने हाथ से खाना बना के खिलाओगी। साथियों, यह सुनते ही लड़की खुशी-खुशी इस बात को मान गई। थानेदार ने कुछ समय बाद लड़की से कहा कि रसोई में सामान आ गया है, तुम खाना पकाओ। लड़की जैसे ही रसोई में गई उसकी चीख निकल गई और वो उल्टियाँ करती हुई बाहर भाग गई। थानेदार ने पूछा, बेटी क्या हुआ? लड़कियां उल्टियां करती हुई बोली कि अंकल जी, किसी जानवर का गर्दन से कटा हुआ उसका सर, उसका ढेर सारा मांस और ढेर सारा खून वहां पड़ा हुआ है। मैं ऐसी जगह एक पल भी नहीं ठहर सकती। थानेदार ने समझाया, बोला, बेटी 2 मिनट में ही तुम घबरा गई। अब तू जिसके साथ शादी कर रही है वहां तो तुझे जिंदगी भर यही सब देखना है और करना भी होगा। यही नहीं, साथ में 8-10 बच्चे भी पैदा करने होंगे, उनकी देखभाल करनी होगी। तुम्हारी सौतन भी आ सकती है, क्योंकि लड़के को 4 शादियों का इस्लाम ने हक दिया है। अगर तुमने ऐतराज किया तो 3 बार तलाक से आसानी से तुझे छोड़ भी देगा। मेहर के अलावा तुझे कुछ हासिल न होगा।
तुझे अब इस्लाम के साथ जीवन ही गुजारना है, क्योंकि तूने एक मुसलमान को अपना जीवन साथी चुना है, इसलिए अभी से इन तमाम बातों को तुम्हें सीखना होगा। लड़का भी यह सच सुन रहा था, जो इन बातों से इनकार भी नहीं कर पाया, क्योंकि वो ईमान वाला एक सच्चा मोमिन था, जिसे इस्लाम, कुरान और मोहम्मद की सुन्नत पर पूरा यकीन था। थानेदार ने लड़की से फिर पूछा, क्या तुम इस सब के साथ रहने के लिए तैयार हो? थानेदार ने लड़के से भी पूछा कि क्या तुम लड़की के लिए अपनी इन तमाम बातें इस्लाम और रसूल की सुन्नत को छोड़ सकते हो? इस पर वो लड़का भड़क गया और वो अल्लाह और रसूल की सुन्नत पर अपने ईमान को पक्का बताने लगा। मित्रों, दूसरे दिन सुबह होने से पहले ही यह सब देखकर और सुनकर लड़की परेशान हो गई, अपने माँ-बाप के घर जाने की लगातार जिद करने लगी। साथियों, मेरी गुजारिश है इस मैसेज को इतना फैलाओ कि हर हिंदू लड़की के मोबाइल में यह मैसेज पहुंच जाए। इसे इतना शेयर करो कि हर लड़की तक यह बात पहुंच जाए और आगे से कोई भी हिंदू लड़की किसी मुस्लिम लड़के के साथ इन सब बातों को जानने और समझने के बाद ही कोई फैसला करे, और अगर इन तमाम बातों के लिए राजी नहीं है तो फिर भागकर शादी ना करे। धन्यवाद। अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंदू राष्ट्र।